हेलो एवरीवन, आज मैं ले आई हूँ बहुत सारे ऐसे प्रोडक्ट्स जो आपके घर में काम आने वाले हैं और बहुत ही कम प्राइस में ये मीशो पे मिल रहे थे, तो मुझे लगा लेना चाहिए। तो चलिए ट्राई करते हैं, देखते हैं क्या क्या इसके अंदर निकलने वाला है। तो सबसे पहला बॉक्स खोल लेती हूँ और इसके अंदर निकला है कॉपर एंड ब्रास क्लीनर। हमारे घर में बहुत सारे तांबे और पीतल के बर्तन होते हैं जो धीरे धीरे काले पड़ जाते हैं, ये उनको कह चुटकियों में चमका देता है। तो चलिए चेक करके भी देख लेते हैं वाकई चमकाता है या नहीं। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है तांबे का लोटा, जिसके ऊपर इसको आपको एक बार अप्लाई करके छोड़ देना है और थोड़ी देर बाद आपको फिर से कॉटन में इसको लेकर इस तरह से जब आप लगाएंगे इस पे तो ये चमकना शुरू हो जाएगा। अगर आपका ज़्यादा काला हो रहा है तो थोड़ा सा टाइम लगता है, अगर ज़्यादा काला नहीं है तो ये तुरंत साफ़ कर देता है। तो पहले एक लेयर आपको लगाकर छोड़नी है थोड़ी देर और उसके बाद फिर कॉटन में दोबारा से इसे लेकर आपको इस तरह से क्लीन करना है। और यहाँ पे आप डिफरेंस देख पा रहे होंगे कि एक तरफ से तो ये बहुत ज़्यादा काला है और एक तरफ से ये काफ़ी ज़्यादा चमक गया है, इसकी जो सारी गंदगी है वो निकल चुकी है। मैं आपको एक बार दिखा भी देती हूँ। तो ये देखिए पीछे से कितना ज़्यादा काला है और यहाँ से एकदम नई की तरह चमक गया है। अब मैंने इसका ढक्कन साफ़ किया और ढक्कन भी मैं आपको दिखाती हूँ डिफरेंस, एक तरफ से एकदम काला और एकदम एक तरफ से बिल्कुल नया सा चमक गया है। तो चलिए अगला प्रोडक्ट देख लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने जो अगला प्रोडक्ट मंगाया वो है सोप मोल्ड। मैं हमेशा अपने जो साबुन है वो घर पे बनाती हूँ और आपने मेरी अगर नहीं देखी है वीडियोस तो Geetakinnu lifestyle चैनल पे मैं बहुत सारे डीआईवाई सोप बनाती हूँ। उसके लिए मैंने बहुत ही प्यारा सा मोल्ड मंगाया है, इस जैसे आप ले सकते हैं अगर आपको भी साबुन बनाना अच्छा लगता है। तो अगली चीज़ जो मैंने मंगाई है वो है एक एलईडी लाइट, जो कि मैं अपने बैकग्राउंड में लगाने वाली हूँ। आजकल आपने देखा होगा रील वगैरह में बहुत कलरफुल लाइट पीछे दीवार पे होती है तो रील देखने में बहुत अच्छी लगती है। तो ये लाइट बहुत सस्ती मिल रही थी तो मैंने भी ले ली और कुछ ही दिनों में ये आपको मेरे बैकग्राउंड में नज़र आएगी। चलिए अगला देख लेते हैं। तो देखते हैं इसके अंदर क्या निकला है। तो इसमें निकला है एक सिल्वर क्लीनर, यानी कि चांदी के बर्तनों को या चांदी की मूर्तियों को आप इससे चुटकियों में साफ़ कर सकते हैं। तो ये एक केमिकल बेस्ड है, इसे कैसे इस्तेमाल करना है। जो पहले मैंने तांबे वाला दिखाया था उसमें भी आपको पहले ग्लव्स ज़रूर पहनने हैं क्योंकि ये केमिकल वाली चीज़ें हैं और बच्चों की पहुंच से इसे दूर रखना है, इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। अगर ऐसी चीज़ कोई इस्तेमाल कर रहे हैं तो इसे ऐसी जगह रखें जहाँ पर बच्चों का हाथ ना पहुँचे। अगर छोटे बच्चे हैं घर में तो इस चीज़ ये चीज़ें ना इस्तेमाल करें। तो मैंने यहाँ पे ग्लव्स पहन लिए हैं सेफ्टी के लिए और इसको आपको किसी भी प्लास्टिक या फिर कांच के बाउल में निकालना है इस तरह से और इसे ढक्कन अच्छे से लगा कर रख देना है।
अब जो भी चीज़ आपको साफ़ करनी है, जैसे मेरे पास ये माता की मूर्ति है चांदी की, मैं इसे इसमें डिप करने वाली हूँ। अब ये जो बर्तन मैंने लिया ये छोटा है, इसमें अच्छे से डिप नहीं हो रही है, तो मैं थोड़ा सा ये केमिकल इसके अंदर और डालने वाली हूँ ताकि पूरा डूब जाए। तो आपको बड़ा बर्तन लेना है जिसमें आपका जो आर्टिकल है वो अच्छे से डूब जाए और इसे थोड़ी देर डुबोकर छोड़ देना है। कुछ ही टाइम बाद देखेंगे जो आपका आर्टिकल है, जो भी चीज़ आपने डाली है वो एकदम साफ़ हो जाएगी, उसकी सारी कालिख आपको बाकायदा दिखेगी निकलती हुई और वो सारे जो केमिकल है उसके अंदर वो फ्लोट करने लगती है। तो ये देखिए माता की मूर्ति कितने अच्छे से साफ़ हो गई है। चलिए अगली चीज़ देखते हैं इसके अंदर मुझे क्या रिसीव हुआ है। तो इसके अंदर मुझे रिसीव हुआ है सोप बेस, जिससे मैं अलग-अलग तरह के साबुन बनाती हूँ। अगर आपने नहीं देखे हैं तो मेरे पेज को, फेसबुक पेज है मेरा Geetakinnu lifestyle के नाम से, आप उसे फॉलो कर लीजिए, वहाँ पे आपको मेरी सारी वीडियोस देखने के लिए मिलेंगी। तो मैं सोप बेस यूज़ करती हूँ अलग-अलग तरह के सोप बनाने के लिए, तो ये भी बहुत ही बढ़िया कमाल की चीज़ है, आप इसे भी ले सकते हैं। चलिए अगला देखते हैं। तो यहाँ पे जो अगला प्रोडक्ट निकला है ये भी बहुत ही काम का है और ये है एक इविल आई। आजकल जिसको देखो हाथ में पहन रहा है, पैर में पहन रहा है, भाई हमारे घर को भी तो नज़र लगती है। तो मैं इसे लगाने वाली हूँ अपने स्टूडियो में और ये बहुत ही कम प्राइस में मुझे मिला है। तो मैं इसे अभी आपको लगा के भी दिखाऊंगी। वैसे मेरे पास है, पीछे दिख भी रहा है, बट वो मैं कहीं और लगाने वाली हूँ। ये मुझे ज़्यादा सुंदर लग रहा था तो मैंने इसे ऑर्डर कर दिया और ये बहुत ही ब्यूटीफुल है। और मोटा गत्ता जैसे होता है ना, एक लकड़ी टाइप का, वैसा है, बिल्कुल भी पतला नहीं है, अच्छी क्वालिटी का है। और ये मैंने स्टूडियो में लगा दिया है इसे, बहुत ही ब्यूटीफुल लग रहा है। चलिए अगली चीज़ देख लेते हैं। और ये मुझे बहुत ज़्यादा सस्ती मिल रही थी तो यहाँ पे मैंने इस ली है एक उर्ली, जो कि हमारे पूजा पाठ में काम आती है, दिवाली पे भी ये काम आने वाली और बहुत सस्ती थी। और ये थोड़ी छोटे साइज़ की, वैसे मेरे पास बड़ी भी है, किस दिन मैं वो भी आपको दिखाऊंगी। तो ये मुझे बहुत ही सस्ते प्राइस में मिली है। अगर इनमें से कोई भी प्रोडक्ट चाहिए तो कमेंट में लिंक लिखिए।